हेलो दोस्तों, मैं सुप्रिया आप सभी को SUPRIYA EDUCATION HUB YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज की वीडियो में क्या देखेंगे? आज के वीडियो में हम लोग हिंदी 50 मार्क्स पढ़ रहे हैं अभी, जिसमें से हम लोग आज पढ़ने वाले हैं विष के दांत। विष के दांत के लेखक कौन है? विष के दांत के लेखक हैं हम लोग के नलिन विलोचन शर्मा। कौन है? विष के दांत के लेखक है नलिन विलोचन शर्मा। तो विष के दांत कहानी का सारांश या परिचय अपने शब्दों में लिखें, ठीक है। तो आधुनिक हिंदी कहानीकारों में आचार्य नलिन विलोचन शर्मा का नाम सादर उल्लेख्य है। वे एक विद्वान आलोचक, सुधी चिंतक और मौलिक कहानी लेखक थे। उन्होंने यद्यपि संख्या में बहुत कम कहानियाँ लिखी, परंतु विशेषताओं की दृष्टि से उनकी कहानियों का अपना अलग महत्व है। शर्मा जी ने हिंदी आलोचना की नई दृष्टि दिशा देने में महत्व कार्य किया। उनका साहित्य का इतिहास दर्शन नामक आलोचना ग्रंथ एक मानक कृति है। विष के दांत उनका कहानी संग्रह है। उनका दूसरा कहानी संग्रह सत्रह असंग्रहित पूर्वक कहानियाँ पूर्व कहानियाँ नाम से प्रकाशित है। उनकी कहानियाँ में जीवन के प्रति नया दृष्टिकोण मिलता है। अपनी कहानियों में शर्मा जी ने विशेष रूप से पात्रों का मनोवैज्ञानिक अध्ययन प्रस्तुत किया है। प्रस्तुत विष के दांत कहानी में बड़े व्यंग्यात्मक ढंग से पूंजीवादी मनोवृत्तियों का उद्घाटन किया गया है। प्रस्तुत कहानियों में दो परिवारों का चित्रण है। एक परिवार इंजीनियर का है। इंजीनियर को अपने पद के अनुरूप लौकिक सुविधाएं प्राप्त है। कहानी में लेखक ने इंजीनियर की पारिवारिक स्थिति का सविस्तार रोचक वर्णन किया है। इसमें बताया है कि इंजीनियर को कुल छह संतान है। प्रारंभ में पांच लड़कियां हैं, छठी संतान लड़का है। इंजीनियर के परिवार में तथाकथित बड़े लोग बड़े लोगों साहब के अनुरूप शिष्टाचार है। नौकर इंजी नौकर इंजीनियर की पत्नी, बच्चे, स्वयं इंजीनियर कायदे से उठते बैठते बातें करते हैं, लेकिन पारिवारिक आचार संहिता का इंजीनियर की छठी संतान लड़का पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। इसका कारण भी स्पष्ट है। माता पिता की दृष्टि में लड़कियों की अपेक्षा लड़के का ऊंचा स्थान होता है। कहानीकार ने इस बात की ओर स्पष्ट संकेत किया है। लड़का यदि कोई नुकसान कर देता है तो इंजीनियर दंपति उस पर कारण ध्यान उस पर इस कारण ध्यान नहीं देते मानो वह किसी महत्व की वस्तु नहीं है। इसका परिणाम यह होता है कि लड़का दिनों दिनों दिन शरारती होता जाता है। जब कभी इंजीनियर के घर अतिथि आते हैं तो लड़की किसी के गाड़ी के पहिए की हवा निकाल देता है या किसी का शीशा फोड़ देता है। कहानीकार ने इस तरह की एक घटना का भी उल्लेख कहानी में किया है और यह दिखाया है कि इंजीनियर दंपति लड़के की शरारत शरारत और अशिष्टता को ही उनके होनहार होने का लक्षण मानते हैं। लेखक ने इसी सिलसिले में एक घटना का वर्णन किया है। एक संध्या इंजीनियर के मकान के अहाते में बगल के किराने का लड़का मदन आकर उनकी गाड़ी से खेलने लगता है। इंजीनियर का नौकर उसे गाड़ी से खेलने से मना करता है। इसी क्रम में नौकर मदन को मारता है। मदन का पैर फूट जाता है। घटनास्थल पर मदन की माँ भी उपस्थित हो जाती है। नौकर के साथ मदन की माँ का विवाद होता है। फिर इंजीनियर, उनकी पत्नी सभी आते हैं। सभी मदन को ही दोषी ठहराते हैं। मदन की माँ मदन को लेकर घर चली जाती है। मदन रात भर कराहता है। इधर इंजीनियर दंपति उसे पाजी, बदमाश आदि कहते हैं। इंजीनियर मदन के पिता को बुलाकर डांटते हुए यह कहता है कि मदन शरारती है, ऐसे ही लड़के आगे चलकर गुंडे, चोर, डकैत होते हैं। मदन के पिता को नौकरी से निकाल देने की धमकी दी जाती है। मदन के पिता कड़वे स्वभाव के व्यक्ति है। वे मदन को हमेशा उसकी छोटी मोटी गलती पर भी मारते पीटते हैं। दूसरे दिन एक दूसरी घटना होती है। इंजीनियर का लड़का खेलने के लिए मोहल्ले में निकलता है। वहाँ लड़के लट्टू खेल रहे हैं, मदन भी उसमें है। इंजीनियर का लड़का भी लट्टू से खेलने की इच्छा जाहिर करता है। इस पर दोनों में झगड़ा बढ़ता है। मदन इंजीनियर के लड़के को खूब पीटता है। वह मार खाकर रोता हुआ अपने घर आता है। इधर साँझ होती है। मदन को भय है कि घर जाने पर उसके पिताजी उसे अवश्य पीटेंगे। इस कारण वह रात होने पर भी विलंब से घर जाने की बात सोचता है। अंधेरा घना होता है। मदन अपने मकान के पीछे पिछले दरवाजे से आंगन में प्रवेश करता है। पहले वह घर में माता पिता के बारे में जानने की कोशिश करता है। वह बगल के कमरे से सुनता है माता पिता कुछ बातें कर रहे हैं। एक बर्तन से उसका पैर टकरा जाता है। आवाज़ सुनकर मदन के पिता बाहर आते हैं। मदन के माता पिता बाहर आते हैं। उन्हें देखकर मदन ठिठक जाता है। उसे भय होता है कि आज उसकी खूब मरम्मत होगी, लेकिन ऐसा नहीं होता। उसके पिता आगे बढ़कर शाबाशी देते हुए उसको गोद में उठा लेते हैं। इस प्रकार आर्थिक और सामाजिक वैषम्य तथा उसमें उत्पन्न वर्ग संघर्ष को दिखलाना ही विष के दांत का उद्देश्य है। यह प्रतीक है पूंजीवादी शोषण और अनाचार का, ठीक है। तो ये हम लोगों का क्या था, विष के दांत चैप्टर था। तो विष के दांत के कहानी में जो भी आप लोगों को लिख, लिखा हुआ था वो मैं आप लोगों को बता दी, ठीक है। विष के दांत के लेखक कौन है, नलिन विलोचन शर्मा। तो इस तरीके से हम लोग कौन कौन चैप्टर कंप्लीट कर लिए, एक बार हम लोग सिलेबस की ओर नज़र कर नज़र रख डालते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे आगे हम लोग, ये हम लोग का सिलेबस है, धोखा हम लोग पढ़ चुके हैं, जुलूस पढ़ चुके हैं, साहित्य पढ़ चुके हैं, सुभान खान पढ़ चुके हैं, विष के दांत पढ़ चुके हैं, और अब हम लोगों को पढ़ना है, क्या पढ़ना है, ताला। एक हम लोग ताला पढ़ेंगे, फिर हम लोगों का यहाँ पे गद, जो गद सेक्शन है ये हम लोग का कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। फिर हम लोग पद भाग पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में यहीं तक रहते हैं, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and thank you and thanks for watching my video. और पूरी प्लेलिस्ट को आप लोग देख लीजिएगा, आप लोग को एक प्लेलिस्ट बना के दिया गया है हिंदी 50 मार्क्स का, जिसमें आप लोग को सभी चैप्टर वाइज बहुत ही अच्छे तरीके से डाले गए हुए, तो वहाँ से आप लोग पढ़ लीजिए। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे ताला, तब तक के लिए bye and thank you and thanks for watching my video. चलिए थैंक यू, बाय.